हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज की कहानी का शीर्षक है, ishvar ki prerna समझे aatma ka sanket. एक बार एक बूढ़ी माता कपड़े व गहनों की गठरी और साथ में एक छोटी सी बेटी को लेकर एक गांव से दूसरे गांव जा रही थी। चलते चलते वह कुछ ही दूर पहुंची थी कि पीछे से एक घुड़सवार आया। घुड़सवार को अकेला देख बूढ़ी माता खुशी से बोली, बेटा आज बहुत धूप है और गर्मी भी बहुत है, यदि तुझे कोई आपत्ति न हो तो इस गठरी और मेरी बेटी को अपने घोड़े पर बिठा कर अगले गांव छोड़ देगा। घुड़सवार बोला, ना माई, इतना वजन मेरा घोड़ा नहीं संभाल पाएगा। इतना कहकर घुड़सवार आगे बढ़ गया। कुछ दूर जाने के बाद घुड़सवार के मन में कपट आ गया। उसने सोचा, बूढ़ी माता की बेटी बड़ी ही सुंदर है, हो न हो उस गठरी में कुछ कीमती सामान जरूर होगा। अगर मैं उसे लेकर कहीं बेच भी दूं तो बुढ़िया मेरा क्या बिगाड़ लेगी। ऐसा सोचकर वह वहीं ठहर गया। इधर बुढ़िया के मन में भी प्रेरणा हुई कि रे मूर्ख, वो घुड़सवार क्या तेरा रिश्तेदार लगता है जो उसके साथ अपनी फूल सी बेटी और गहनों की गठरी देने लगी थी। वो तो भगवान का शुक्र है जो उसने मना कर दिया, वरना वो कहीं लेकर जाता तो राम राम। यह सोचकर बुढ़िया की रूह कांप गई। तभी बुढ़िया और उसकी बेटी वहां पहुंच गई जहां घुड़सवार उसका इंतजार कर रहा था। घुड़सवार बोला, माई धूप बहुत है, ला दे अपनी गठरी और बिठा दे अपनी बेटी को। बुढ़िया बोली, नहीं तू जा, हम चले जाएंगे। घुड़सवार बोला, क्या हुआ माई, अब मन में कै, मन कैसे बदल गया? बुढ़िया बोली, वैसे ही बदल गया जैसा तेरा बदल गया। यह सुनकर घुड़सवार शर्मिंदा होकर वहां से चला गया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें ईश्वर और अपने विश्वास करने वालों को हमेशा अच्छी प्रेरणा देनी चाहिए, हमेशा उन्हें सजग करते रहना चाहिए और ईश्वर केवल प्रेरणा ही नहीं देता बल्कि आवश्यकता पड़ने पर उनकी सहायता भी करता है।